तो सीक्वेंस के साथ मैं बता देता हूं कि दरअसल हुआ क्या। सबसे पहले खबर समझ लेते हैं। एजीआर बकाया था वोडाफोन आइडिया के ऊपर, ये तो सभी जानते हैं, और इसको थोड़ा सा हल करने के लिए सरकार ने इन्हें विकल्प दिया था कि अगर आप पैसे समय पर नहीं भुगतान कर पा रहे हैं तो आप इस पैसे को जो है इक्विटी में बदल लीजिए। थोड़े दिन पहले 7 जनवरी को भारती एयरटेल ने अपडेट देकर बताया था कि हम इस विकल्प का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, वो अपने एजीआर बकाये को इक्विटी में नहीं बदलेंगे। लेकिन क्योंकि वोडाफोन आइडिया इसकी दिक्कतें काफी ज्यादा है, इसके लिए इसने विकल्प चुना और सरकार को जो है अब ये शेयर जारी करेंगे। दरअसल कंपनी ने ही अपनी अपडेट में यह बताया है कि एजीआर और उसके ऊपर जो ब्याज है इसकी टोटल वैल्यू आती है करीब 16,000 करोड़ की, और अपडेट में यह भी बताया गया कि 10 रुपए प्रति शेयर के भाव पर जो है ये शेयर जारी होंगे। यानी इसके अनुसार अगर आप देखें तो करीब करीब 1600 करोड़ शेयर जो है वो अतिरिक्त जारी होंगे। मैं आपको ये भी बता दूं कि सरकार की जो है इस पोस्ट कन्वर्जन, ये जो एक कन्वर्जन होगा बकाये का इक्विटी में, इसके बाद सरकार की 35.8% हिस्सेदारी होगी और जो प्रमोटर है यानी वोडाफोन और एबी ग्रुप दोनों की मिलाकर 46.3% होगी। फिलहाल अगर आप देखें तो टोटल प्रमोटर्स की जो है 72.05% होल्डिंग है। लेकिन स्टॉक ने देखिए इतना नेगेटिवली रिएक्ट किया, जब खबर सुबह सामने आई तब लग रहा था कि कहीं ना कहीं थोड़ी सी राहत मिल रही है, लेकिन इसके पीछे अगर आप डिटेल्स देखेंगे तो समझ में आएगा कि जो समस्या है वो अभी इतनी जल्द हल नहीं होने वाली है। सबसे पहली बात, जैसे कि आप बता भी रहे थे दीपांशु की जो है डिस्काउंट पर ये कन्वर्जन हो रहा है, कल करीब पंद्रह रुपए के आसपास था, अब दस रुपए के आसपास जो है वो जारी हो रहे हैं शेयर, तो बाजार ने इसको नेगेटिव लिया। और दूसरा कि बहुत बड़ा जो है इक्विटी बेस का डाइल्यूशन हो रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 1600 करोड़ यानी 16,000 करोड़ जो है बकाया है और 10 रुपए प्रति शेयर के भाव पर अगर आप इसको कन्वर्ट करके देखें तो 1600 करोड़ जो शेयर है वो अतिरिक्त जारी होंगे, तो ईपीएस डाइल्यूशन काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। और पिछले प्रदर्शन अगर आप कंपनी का देखें तो अभी तक काफी ज्यादा निराशाजनक देखने को मिला है। अभी भी इक्विटी का बेस छोटा नहीं है, 2873 crore total number of shares हैं, यानी डाइल्यूशन काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। और इनकी जो चिंता है सिर्फ एजीआर बकाया तक नहीं है, क्योंकि अगर आप बैंकों तक का भी देखें तो एक्सपोजर काफी ज्यादा है। 28,700 करोड़ का जो बकाया है बैंकों का है, तो इन्हें यह भी देना है, केपेक्स भी करना है, 5G के लिए भी इनको काम करना है, तो इनकी जो रात आगे की जो चाल है वो थोड़ी सी मुश्किल नजर आएगी। बैंकों का एक्सपोजर मैं एक एक करके आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले आप देखिए आईडीएफसी फर्स्ट बैंक 3,240 करोड़ के आसपास का जो है एक्सपोजर है। इसके बाद आता है इंडसइंड बैंक 3500 करोड़ का है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 11000 करोड़ है, सुनने में बहुत ज्यादा लगता है लेकिन इनकी लोन बुक का केवल आधे प्रतिशत हिस्सा है। इसके बाद PNB, Axis bank, ICICI bank, HDFC bank, इनका भी मार्जिनल एक्सपोजर है। तो यानी निवेशकों के लिए अभी थोड़ी सी निराशा है, लेकिन जो डेट होल्डर्स हैं जिन्होंने इनको पैसा दिया है उनके लिए थोड़ी सी राहत जरूर आती हुई नजर आ रही है।